दोस्तों, आप सभी के एक बार फिर से Long Term Shares LTS में स्वागत है। तो सबसे पहले जो हमने थंबनेल पे मेंशन किया हुआ है कि रूट मोबाइल की एसआईपी हमने क्यों बंद कर दी है और कौन सा स्टॉक जिस पे हम फोकस कर रहे हैं कि उस पे हम शुरू करें एसआईपी नए साल में, तो वो भी हम आपको बताएंगे। सबसे पहले मैं ये कारण बताऊंगा कि हमने रूट मोबाइल में एसआईपी क्यों बंद की। दरअसल क्या हुआ कि मुझे जितनी क्वांटिटीज़ चाहिए थी वो मिल चुकी हैं, वो हो चुकी हैं, इस वजह से इस पे मैं एसआईपी बंद कर रहा हूँ। और मैं आपको बता दूं कि उसके बेनिफिट्स क्या हुए मुझे, तो क्योंकि बहुत सारे लोगों के कमेंट्स आते रहते हैं कि रूट मोबाइल में उनको लॉस भी हो रहा है, तो यहाँ पे हम देखेंगे कि अगर आप एसआईपी मोड पे देखिए क्या होता है कि जनरली जितने भी 95% ब्रोकर्स हैं वो इस फैसिलिटी की सुविधा देते हैं एसआईपी की, कि आप अपने आप जो भी डेट को आप सेट करते हैं, जितने दिनों के लिए, साल, डेढ़ साल, दो साल, तीन साल, हर महीने जो भी आप डेट तय करेंगे उस डेट को वो एसआईपी या उतने शेयर्स उनकी ख़रीदी हो जाती है। बस आपको मैसेज आता है दो तीन दिन पहले कि आप जो है फंड मेंटेन कीजिएगा जो भी आपकी एसआईपी जाने वाली है। तो यहाँ पे मुझे लाभ क्या हो रहा है मैं आपके साथ शेयर करना चाहूँगा। देखिए 2011 में ही मैं समझ गया था कि एसआईपी मोड से ही मैं जो भी अपने पसंदीदा शेयर्स हैं उनकी ढेर सारी क्वांटिटीज़ बना सकता हूँ और इसी कारण से मुझे आज काफ़ी अच्छा खासा लाभ हो रहा है। पिछले 8-10 सालों से मैंने जो भी मुझे फेवरेट स्टॉक लगा उसकी मैं क्वांटिटीज़ बटोरी है, चाहे जो भी भाव मुझे मिला हो। एक साथ पैसा तो मेरे पास कभी नहीं रहा। तो यही चीज़ मैं आपको फिर से एग्जाम्पल के लिए इसलिए बता रहा हूँ कि उदाहरण के लिए अगर आप सोचेंगे जब भी कोई स्टॉक गिरेगा तब मैं ख़रीदूंगा तो आपका मन ही नहीं करेगा। हो सकता है कि आपके पास फंड हो तो भी आप ना ख़रीदें। मैं एग्जाम्पल से एक बताना चाहूँगा, जैसे कि आपके घर में दूध आता होगा, दूध चाय में इस्तेमाल करते हैं, खाने पीने में कई प्रकार के जो है व्यंजन बनाते हैं, पनीर हो गया, घी हो गया, मक्खन हो गया, खीर हो गई, या फिर मीठा दूध भी आप पीते होंगे। जब आप प्रतिदिन लेने जाते हैं इस प्रातःकाल, तो हो सकता है किसी दिन आप आलस कर जाते हो कि चलो आज दूध नहीं पीते हैं, आज कल का पड़ा थोड़ा सा चाय वाय बना लेंगे, एडजस्ट कर लेंगे। और आपको पता ही है कुछ ऐसे पदार्थ होते हैं जो हमारे शरीर को काफ़ी पौष्टिकता प्रदान करते हैं, तो बहुत ज़रूरी है। तो इसी तरीके से क्या होता है कि जब आपने दूध लगवा रखा है तो जो दूध देने वाला आता है ऑटोमेटिक आपके घर पे वो डिलीवर कर जाता है और वो मंथ का आपसे पैसा ले लेता है। लेकिन अगर आप डेली खरीदने जाते हैं तो हो सकता है कि महीने में आप 10 दिन ना खरीदते हो। यही चीज़ आपको यहाँ पे भी लागू होती है कि जब आप एसआईपी चालू कर देते हैं तो ऑटोमेटिक शेयर की खरीदारी हो जाती है जो भी आप डेट डिसाइड करते हैं। तो उसका लाभ क्या हो रहा? अब देखिए पिछले 13 महीने से अगर मैं देखूं, मैं कुछ दिखाना चाहूँगा इसकी हिस्टोरिकल प्राइस। आज तो भाव जो हमने पकड़ा है 1336 के आसपास यहाँ पे देख सकते हैं।
तो इसी तरीके से अक्टूबर में तेरह सौ छिहत्तर, सितंबर में सितंबर 2022 में 1436, 2 अगस्त को 1490, 4 जुलाई को बारह सौ अड़सठ, क्योंकि 4 जुलाई यहाँ पे आप देख सकते हैं 2-3 जुलाई छुट्टी रही होगी, 2 जून को तेरह सौ इक्यासी, 4 अप्रैल को पंद्रह सौ चौरासी, 2 मार्च को 1509, 2 फरवरी को 1835, 3 जनवरी को 1804, 2 दिसंबर को 1799 और 2 नवंबर 2021 को 1954 की प्राइस पे ये ट्रेड हो रहा था। अब सोचिए कि जिन्होंने एसआईपी की, तो एसआईपी में क्या हुआ कि अगर एक एक शेयर भी लेते रहे, इन 13 महीने में 13 स्टॉक्स हो गए, तो उनका जो टोटल पैसा खर्च हुआ है, लगा है हर महीने अलग-अलग प्राइस पे ख़रीदने पे, बीस हज़ार चार सौ तीस रुपया। लेकिन यहीं पे अगर आप किसी ने एक साथ खरीदते 13 स्टॉक्स 2 नवंबर 2021 को, यानी पिछले वर्ष, तो उसको उसका पैसा लगता पच्चीस हज़ार चार सौ दो रुपया, यानी कि करीब 28 से 30 परसेंट का यहाँ पे उनको आज की डेट में इकट्ठा लगाया हुआ तो नुकसान हो रहा है। लेकिन एवरेज में क्या हो गया है, एवरेज प्राइस जो निकल के आ रहा है वो 1571। ये आप नोटिस कीजिएगा कि टोटल जोड़ के जो 13 से आप डिवाइड करेंगे 1571 निकल के आ रहा है। और आज जो भाव चल रहा है दस सौ तेरह सौ दस का, तो यानी कि 1517 जो एवरेज प्राइस है 1310 बहुत ज़्यादा दूरी नहीं है, कभी भी एक बड़ी जो है जंप लगाएगा तो आपका भाव आ जाएगा, यानी कि आपको एसआईपी मोड पे बहुत ज़्यादा नुकसान नहीं हुआ है। अब इसमें जो मेरी मंशा थी कि रूट मोबाइल देखिए, भले ही चाहे कंपनी कैसी भी हो, इसमें सेल्स ग्रोथ अच्छी है, बिजनेस अच्छा है, एक्सपेंशन कर रहे हैं। साथ ही मुझे देखा जाए तो अगर मैं सोचता कि सही वैल्यू पे मुझे कब मिलेगा तो शायद प्रतीक्षा करता रह जाता और मेरे पास पैसे भी नहीं रहते, तो मैंने इस पे एसआईपी लगा दी थी। अब देखिए यहाँ पे ये तो नहीं बताऊंगा कि मैंने कितनी क्वांटिटीज़ बना ली हैं या मैं कितनी की एसआईपी कर रहा था पर मंथ, कितनी खरीदारी कर रहा था, ये थोड़ा प्राइवेसी बने रहने दीजिए। दरअसल मैंने ये भी एक स्ट्रेटजी अपनाई है कि जो भी मैं महीने का ख़रीदता था, अब मैं एक शेयर तो ख़रीदता नहीं रहा हूँ। अब देखिए जहाँ 2000 की प्राइस पे मैं ख़रीद रहा था सवा साल पहले 2100 2200 पे, इसने करीब साढ़े दस सौ के आसपास लो बनाया था। जो आदमी 2000 से ऊपर की खरीदारी कर रहा था, अगर उसे 1200 या 1100 पे मिल रहा था, फिर यहाँ पे डबल क्वांटिटी आप कर दीजिए। आप मॉडिफाई भी कर सकते हैं अपनी इस आईपी को। तो इससे क्या होगा कि उसका जो है लक्ष्य टारगेट जल्दी पूरा होगा और एवरेज प्राइस भी अच्छा खासा हो जाएगा। तो ये है एसआईपी की ताकत दोस्तों, मैं आपके सामने शेयर करना चाह रहा था। अब इस स्टॉक से मुझे अपेक्षा क्या है, एक एग्जाम्पल के तौर पे मैं कहना चाह रहा हूं कि मान लीजिए मेरे पास 13 शेयर्स हैं, 13 शेयर्स में मेरी मंशा ये है, तो यहाँ पे जब 13 शेयर्स जब भी कभी market बुल रन में आए, अच्छा हो या ये स्टॉक काफ़ी भागे, तो जब ये डबल हो जाएगा, 1571 वाला जब 3200 के पार पहुंच जाएगा, वहां पे मैं अपनी आधी क्वांटिटीज बेच लूंगा, बाकी की सारी क्वांटिटीज पड़ी रहेंगी हमेशा के लिए। और आप ध्यान देंगे कि ये डिविडेंड भी पे करता है। अभी देखिए तीन रुपये पर शेयर का इसी महीने में डिविडेंड पे किया है। वैल्यूएशन वाइज अगर देखा जाए तो यहाँ पे 34 के आसपास आ चुका है price to earning ratio, price to book value 4.92 हो चुका है। तो ओवरऑल अभी फेयर वैल्यू पे इस समय नज़र आ रहा है। 10 की फेस वैल्यू भी है, कभी स्प्लिट हुआ तो भविष्य में मेरी क्वांटिटीज ही बढ़ने वाली हैं। और न्यूली लिस्टेड कंपनी थी, इस मकसद से लिया था। अब भले चाहे 500 का हो जाए, 100 रुपये का हो जाए, तो उस समय मुझे दूसरे प्रकार से सोचना पड़ेगा कि कंपनी का बिजनेस क्या फल फूल रहा है या नहीं रहा है, किसी प्रकार के कोई इश्यूज तो नहीं है। इस चीज़ के लिए भी मैं मेंटली प्रिपेयर हूँ कि कंपनी में किसी प्रकार की कोई आफत आ जाती है, धंधा चौपट हो जाता है, तो चलिए अलग-अलग हम पोर्टफोलियो में अलग-अलग कंपनियों के स्टॉक्स रखते हैं, अलग-अलग सेक्टर्स के रखते हैं। तो ये तो देखिए Share market पूरी तरीके से रिस्क ही है, बट रिस्क आपका यहाँ पे वो वाला कम हो जाता है कि कंपनी अच्छी भी है लेकिन ओवरऑल पूरे बाजार में गिरावट है, तो यहाँ पे जो आपको एक साथ खरीदने में जो नुकसान हो रहा है वो आपको एसआईपी करने पे नहीं होता है। तो ये तो रहा दोस्तों आज जो मैं आपसे कहना चाह रहा था, समझाना चाह रहा था, तो आपको बखूबी इस पे मालूमात हो गया होगा। ये देखिए इसने डिविडेंड भी पे किया है, नवंबर में इस महीने तीन रुपये पर शेयर के हिसाब से दिया, जुलाई में भी दिया इसने 2022 के वित्त वर्ष में, और यहाँ पे 7 फरवरी को भी दिया था तीन रुपये पर शेयर के हिसाब से। तो अगर बहुत सारी क्वांटिटीज़ होती हैं तो उस हिसाब से डिविडेंड भी आपको ठीक ठाक आ ही जाता है, कुछ ना कुछ कैश के रूप में आता है। तो खाते में जब अचानक मैसेज आता है ना आपको कि डिविडेंड इतना रिसीव हुआ फलां कंपनी से, तो थोड़ा सा आपको खुशी तो होती है, देखिए मिलती है, कुछ खर्चा पानी आ गया किसी कंपनी से। अब दोस्तों जो मेरा फोकस है कि नए साल में मैं कौन सी कंपनी पे जो है एसआईपी शुरू करूं जो स्टॉक बहुत टूटा हुआ हो लेकिन उसका ब्राइट फ्यूचर हो, वो ऐसी इंडस्ट्री हो जो बहुत अच्छा कमा के देने वाली है फ्यूचर में, अच्छा बिजनेस हो, तो थोड़ा रिस्क भी लेंगे। अब यहाँ पे जो स्टॉक है वो जो मैं नए साल से सोच रहा हूँ कि उस पर एसआईपी करूँगा, तो पूरा दिसंबर मेरे लिए पड़ा हुआ है कि ऐसा कौन सा स्टॉक है जिस पे मैं एसआईपी शुरू करूँ। तो दिसंबर में जो मैं सोचूंगा तो मेरी नज़र में अभी एक स्टॉक आ रहा है जिसका नाम है लेटेंट व्यू। मुझे ऐसा लगता है कि मेरे पास, हालांकि देखिए मेरे पास हैप्पीएस्ट माइंड्स भी पड़ा हुआ है, लेकिन हैप्पीएस्ट माइंड्स में मैंने एसआईपी नहीं किया था। इस पे मैंने सवा तीन सौ के आसपास एक साथ मेरे पास कुछ पैसे पड़े हुए थे, कुछ शेयर्स भी बेचे थे जो बहुत ज़्यादा भाग चुके थे, तो थोड़े से मैंने क्वांटिटी ले ली थी। लेटेंट व्यू बाद में उसकी लिस्टिंग हुई तो मुझे ये भी थोड़ा सा काफ़ी अच्छी कंपनी लग रही है, आकर्षक लग रही है।
तो एक साथ तो पैसा नहीं डाल पाऊंगा इस पर, क्योंकि लगातार गिरावट भी है, कभी 300 का लो बना चुका है और देखिए जो हाई कभी गया था 750 के आसपास, तब से लगातार गिर ही रहा है। तो इसमें यही मैं करूंगा कि मुझे डेटा एनालिटिक्स काफ़ी अच्छी कंपनी लगती है, तो मैं इस पे जो है एसआईपी करने की अभी डिसाइड नहीं किया, सोचूंगा ये शुभ कार्य मैं नए साल से करने की सोच रहा हूँ, क्योंकि मुझे ऐसा लग रहा है कि market ऊपर पहुंच के काफ़ी थोड़ा सा थक गया है। आप देखेंगे तो बेचारा वहाँ पे अटका पड़ा, ना गिर ही रहा है और लाइफ टाइम हाई बनाने के बावजूद भी वहाँ पे थोड़ा सा अटक रहा है। ऐसी परेशानी थोड़ी सी नज़र आ रही है कि कभी भी थोड़ा सा एक झटका नीचे की तरफ आएगा तो और भी सस्ते में शेयर्स जो है मिल सकते हैं इस दिसंबर में। तो थोड़ी सी इसलिए मैं भी प्रतीक्षा कर रहा हूँ। कुछ और भी स्टॉक्स हैं जिनको मैं एक साथ थोड़ी थोड़ी कुछ क्वांटिटीज़ बढ़ाता हूँ, तो उसमें भी इसी मंशा से मैं वेट कर रहा हूँ कि थोड़ा सा एक बार market 1500 पॉइंट करेक्ट हो हमारा निफ्टी वगैरह, तो थोड़ा सा मौका मिल जाए। तो ये है दोस्तों एक लंबी अवधि के लिए फिर से मैं एसआईपी के लिए सोच रहा हूँ। आपको कैसी लगती है कंपनी, आपके कोई विचार हो, सुझाव हो तो ज़रूर आप कमेंट बॉक्स में रख सकते हैं। Thank you for watching this video friends.